तो one time investment में सबसे पहली और important चीज़ है shade oyster and milky mushroom का जो cultivation है उसको indoor cultivation बोल जाता है यानि कि चार दिवार और एक छत होना चाहिए वही आप इसका cultivation कर सकते हो जैसे चावल, गेहु काम, outdoor यानि कि बाहर खेतों में जैसे हम cultivation करते है ऐसे oyster and milky mushroom का cultivation नहीं करा जाता है इसके लिए इसको indoor cultivation बोल जाता है और उसी के लिए हमें लगता है shade अभी shade है ना दोनों तरीके में आता है पहली चीज़ तो इसको one time भी आप कर सकते हो या फिर recurring भी कर सकते हो for example one time में कैसे अगर आपने समझो shade बनाया उसमें भी अगर लोहे का shade बनाया उसमें लोहा सिमेंट सबको चूज कर लिया पक का shade बनाया lifetime या फिर अगले 40-50 साल हो चलने वाला है तो वो one time cost में आ गया या फिर उसमें कम खर्चे वाला सुझाओ ये भी होता है कि अगर आपने बांबू, खास, बोरिया, ग्रिनेट के यूज करके अगर आपने shade बनाया वो अगले 3-4 पास साल चलने वाला है उसमें लगवक 40-50 साल की cost आ सकते है तो वो भी एक one time cost हो सकते है